हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है यह हम करने वाले हैं, देखेंगे हम आज के अपने इस रीडिंग में कि आपके जो पार्टनर हैं स्पेशली आप सबके लिए आ, क्या फील कर रहे हैं आज शाम को, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक यही है, सो ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव रीडिंग होगी। और आप सबको मैं इन्फॉर्म कर देना चाहती हूँ कि दो तीन दिन आपको वीडियो कहीं और से मिलेगी, मतलब कि मैं ट्रैवल करने वाली हूँ आज, तो आपको हो सकता है कि वीडियो थोड़ा सा टाइमिंग लेट मिल सकती है सुबह वाली वीडियो, ठीक है, क्योंकि मैं ट्रैवल करूँगी और ट्रैवल के दौरान वीडियो शूट करना पड़ेगा, ठीक है, तो थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना होगा, ठीक है। तो टाइमिंग कल की थोड़ी सी इधर उधर हो सकती है, मैं कोशिश ऐसे करूँगी कि उसी टाइम पे मैं अपलोड कर दूँ, ठीक है। तो ज़रूर वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। और रेमेडी एंड रिचुअल्स के लिए आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जो लोग भी मुझसे पर्सनल टैरो कार्ड रीडिंग, कुंडली रीडिंग या रेमेडी स्लॉट नंबर सेवन ओपन हो चुका है और स्लॉट नंबर सेवन ओपन हो चुका है, इसका मतलब ये है कि आप बुकिंग करवा सकते हैं बेझिझक होकर के, ठीक है। आप लोग बुकिंग करवाइए ताकि जो लोग जो लोग भी रेमेडी एंड रिचुअल करवाना चाहते हैं उनकी रेमेडी एंड रिचुअल करके हम उनको दें उनकी खुशियाँ, है ना। तो आप लोग बुकिंग करवाइए, हम कोशिश करेंगे, कोशिश क्या, हम गारंटी के साथ काम कर रहे हैं, गारंटी के साथ हम आपका काम करके देंगे ही देंगे, ठीक है। बस आपको हमें हम पे ट्रस्ट रखना है, ठीक है। तो ज़रूर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं आप लोग, जो लोग भी जो है जुड़ रहे हैं या जो लोग भी जुड़ना चाहते हैं वो लोग। चलिए देखते हैं कि आज शाम को वो क्या फील कर रहे थे। और आप लोगों ने आज मेरा ब्लॉगिंग का चैनल ज़रूर देखा होगा, मैंने उस पर ब्लॉग बनाया था छठ का, तो मैंने डाला हुआ है। I hope आप सबने देखा होगा। आप सब मुझे बताना कि ब्लॉगिंग ब्लॉगिंग अच्छा है, ब्लॉगिंग देखना चाहोगे मेरे, मैं क्या करती हूँ क्या नहीं करती हूँ वो सारी चीज़ें देखना चाहते हो, या फिर आप लोग मेरा कुकिंग देखना चाहते हो, ठीक है। तो वो आप लोग मुझे बताना, उसके बाद मैं उस चैनल पे वही करूँगी, ठीक है। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स एंड सिस्टर्स, गाइड करें एंजल्स। ओके, चलिए देखते हैं क्या कार्ड्स निकल के आते हैं।
गाइड करें, ठीक है, ओके। सो अभी इतने कार्ड्स निकले हैं, लास्ट में हम उनके मैसेजेस भी देखने वाले हैं आज। Bottom of the deck, seven of swords. आज शाम को वो क्या फील कर रहे थे, तो सेवन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है जो कि काफ़ी ज़्यादा एक चीटिंग वाली एनर्जी है, जो कि काफ़ी ट्रस्ट को खोने वाली एनर्जी है, जैसे कि ट्रस्ट खो जाता है, जैसे कि ट्रस्ट नहीं है, ऐसी एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। ट्रस्ट को लेकर के काफ़ी ज़्यादा जो है चीज़ें ऐसी दिख रही हैं जैसे कि ट्रस्टफुल ना होना, है ना। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना जो कि हम ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं, तो वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। ट्रस्ट को लेकर के थोड़ा बहुत मुझे दिख रहा है कि यस प्रॉब्लम चलती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। <clears throat> और चीज़ें देखते हैं। The moon की एनर्जी है एकदम, ओके। यहाँ है मेरे पास ten of wands, page of pentacles, death का कार्ड है, wheel of fortune, queen of cups, queen of swords, the hierophant, five of pentacles, the world की एनर्जी है। यहाँ मेरे पास किंग ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी, ठीक है। सो यहाँ पे कार्ड्स आपके सामने दिख रहे हैं आपको। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि देखिए आपके जो पार्टनर है ना, आ, मैं देख पा रही हूँ कि आपके जो पार्टनर हैं आपके साथ, देखिए आपके पार्टनर का ऐसा दिख रहा है जैसे कि काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है, ठीक है। मुझे ऐसा दिख रहा है ना, देखिए ये पर्सन अभी शाम के समय में काफ़ी मायूस होकर के बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं, चाहे आपसे बात हो रही है नहीं हो रही है <coughs> सॉरी, बट ये पर्सन मायूस होकर के बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। अपनी ज़िंदगी में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, काफ़ी स्ट्रगल करते हुए ये पर्सन मुझे दिखाई दे रहे हैं और ऐसा दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे गैप आ चुका है, ठीक। यहाँ पे कुछ बातें ऐसी रही हैं जिसको लेकर के आपके पार्टनर के मन में थोड़ी सी कुंठा है यहाँ पे, और यहाँ पे दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर एक दूसरे के साथ पहले के जैसे रिलेशनशिप में नहीं रह रहे हो अभी, ठीक है। पहले जैसा रिलेशनशिप था, जितना बेहतरीन रिलेशनशिप था, जितना एक दूसरे के साथ को एंजॉय करते थे, वो साथ अब नहीं है, ठीक है। उसमें कहीं ना कहीं कुछ गैप आ चुका है, चाहे इनके करियर की वजह से हो, चाहे इनकी फैमिली के बर्डन की वजह से हो, चाहे कुछ हो, ठीक है। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम दिखाई दे रही है। <clears throat> मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं आपके साथ अपने रिलेशनशिप को आगे नहीं लेके जा पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे इतना ज़्यादा बर्डन है, इतनी ज़्यादा परेशानी है कि मतलब आ, परेशानी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही है। ऐसा ये यहाँ पे मुझे दिख रहा है आपके कार्ड्स में। आपके पार्टनर जो हैं काफ़ी प्रैक्टिकल इंसान हैं और आप भी काफ़ी प्रैक्टिकल हो, दोनों प्रैक्टिकल काफ़ी ज़्यादा हैं। लेकिन मुझे ये दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में कोई तीसरा पर्सन भी है, क्योंकि ये जब दोनों कार्ड्स आते हैं ना, क्लियर है कि यहाँ पे कोई तीसरा पर्सन है और तीसरा पर्सन आपके तरफ भी बोलता है और उनके तरफ भी बोलता है, यानी कि वो माइंड मैनिपुलेट करता है और काफ़ी अच्छे तरीके से आपको आपके पार्टनर के प्रति भड़काता है और पार्टनर को आपके आपके प्रति भड़काता है, यानी कि दोनों तरफ उसका गेम खेलता है, ठीक है। वो पर्सन जो भी है थर्ड पार्टी, इनके घर से कोई पर्सन भी हो सकता है, ठीक है, जैसे कि इनकी मदर हो सकती हैं या इनके फादर हो सकते हैं, जो कि आपके तरफ कुछ और उनके तरफ कुछ, ठीक है। तो वही एनर्जी <clears throat> दिखाई दे रही है। ऐसा दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी काफ़ी कुछ चीज़ें जो हैं बेहतरीन सी एनर्जी हैं, काफ़ी बेहतरीन से कार्ड्स निकल के आए हैं। और मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना काफ़ी पॉजिटिव हैं, काफ़ी एक होता है ना जैसे कि लाइफ को जीने की चाहत काफ़ी ज़्यादा रही है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्टक सी फीलिंग्स और स्टक से इमोशंस रहे हैं। मैं ये भी देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर आपको लेकर के मैनिफेस्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, मैनिफेस्टेशन दिखाई दे रही है यहाँ पे। लेकिन अभी फ़िलहाल देखो इनका नेचर काफ़ी ज़्यादा रूड नेचर है, ठीक है। आपके पार्टनर जो है ना प्यार से बहुत कम लोगों के साथ बातें करते होंगे, बहुत कम लोगों के साथ। काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल होकर के चीज़ों को करना, काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल होकर के रिलेशनशिप में आना, है ना, वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है आपके पार्टनर की। आपके पार्टनर जो है ना आपके साथ अपने रिलेशनशिप को ले जाने के बारे में या आगे ले जाने के बारे में फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन यहाँ पे ये भी दिख रहा है फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी क्लियर बता रही है कि आप दोनों का जो रिलेशनशिप है कहीं ना कहीं एकदम से जो कहते हैं ना कि सेक्रीफाइस कर लिया है अपनी ज़िंदगी के साथ। और फिर भी मुझे लगता है कि इनके मन में कोई बात है जो आज तक आपके पार्टनर ने अभी तक बताई नहीं है, ठीक है ना। वो कोई भी बात हो सकती है, आ, क्योंकि यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि बातें जो है ना काफ़ी ज़्यादा एक अटकी अटकी सी दिखाई दे रही हैं। ऐसा दिख रहा है जैसे कि कहना ज, कह, जब कहने जाते हैं तब इनके माइंड में कुछ चीज़ें आ जाती हैं जो इनको रोक लेती हैं और ये पर्सन कह नहीं पाते हैं, ठीक है। वो एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है आपके कार्ड्स और इनके कार्ड्स के अनुसार से, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यस आपके जो पार्टनर है ना आपके साथ रिलेशनशिप में आने के लिए जब जब रेडी होते हैं, जब जब ये पर्सन करते हैं कि चलो ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं या आगे करते हैं कुछ चीज़ों को, है ना? तब तब इनके मन में क्या ख्याल आता है कि नहीं यार, थोड़ा सा और समय ले लेते हैं, ठीक है? किसी से पूछताछ कर लेते हैं, उसके बाद जो है आगे बढ़ेंगे, क्योंकि किसी से पूछताछ करना ज़्यादा बेहतर है है ना? आ, कुछ भी करने से पहले थोड़ा सा पूछताछ, थोड़ी सी जानकारी ज़रूरी है और जानकारी लेकर के आगे बढ़ना ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं आपके साथ अपने रिश्ते को लेकर के, अपने लाइफ को लेकर के इंजॉय करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और मुझे ये भी दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर wheel of fortune की एनर्जी में आना चाहते हैं, यानी कि आपके जो पार्टनर है wheel of fortune की, यानी कि जो समय है इसको बदलने की एनर्जी यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर अपने आप को, समय को बदलना चाहते हैं, समय को बदल करके इस रिश्ते को जो है ना एकदम से स्टेबल करना चाहते हैं, स्टेबिलिटी की तरफ जो है ये पर्सन आना चाह रहे हैं। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कार्ड में, ठीक है। ये पर्सन को ये भी फील हो रहा है जैसे कि आपका जो सपोर्ट है, ठीक है, इनके लाइफ के लिए वो बेस्ट सपोर्ट है। और मुझे जहाँ तक लगता है ना कि आपके हाथ में जो भी चीज़ें नहीं रही हैं वो भी आपने की हैं इस पर्सन के लिए, ठीक है। आपने बहुत कुछ किया है, बहुत कुछ किया है और बहुत कुछ करने के बाद से यहाँ पे दिख रहा है कि आपके जो आपके जो पर्सन है ना, मतलब एक होता है ना जैसे कि लाइफ को सही तरीके से नहीं देख पाए हैं आपके पार्टनर, ठीक है, आपको अभी पूरी तरीके से नहीं समझ पा समझ पाए हैं आपके पार्टनर, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है, मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपको लेकर के, अपनी फीलिंग्स को लेकर, अपने इमोशंस को लेकर के कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा पुरानी सी एनर्जी में है, काफ़ी ज़्यादा एक एक होता है ना कि लाइफ को सही तरीके से नहीं दे ले पाना और सही तरीके से जीने की चाहत होती भी है तो कहीं ना कहीं वो रुकावट आ जाती है। तो यहाँ पे ये दिख रहा है मुझे, ठीक है। ओके, मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं काफ़ी मेंटली परेशान दिखाई दे रहे हैं, मेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हैं। फ़िलहाल ये पर्सन की एनर्जी दिखाई दे रही है, डेथ की कार्ड में एनर्जी है। तो ये पर्सन को फील हो रहा है कि यार सबको ब्रेन वॉश करना पड़ेगा, यहाँ पे सब कुछ झोले में डाल करके, बोरे में डाल करके फेंकना होगा इसको, ठीक है। ये माइंड की गंदगी है, इस गंदगी को बाहर निकलना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो आपके पार्टनर को फील हो रहा है क्या कि इस गंदगी को बाहर जल्दी से जल्दी निकाल दो, जल्दी से जल्दी ये चीज़ें ख़त्म करो और आगे बढ़ो, ठीक। वो एनर्जी मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है आपके कार्ड्स के एनर्जी के अनुसार से, ठीक है। चलिए अब कार्ड्स और देखते हैं।
यहाँ की एनर्जी के अनुसार से मैं आपके लिए कार्ड्स निकालती हूँ और यानी कि आपके जो पार्टनर हैं उनका लव मैसेज क्या है आपके लिए, ये हम देखेंगे अब आपके कार्ड्स से, ठीक है। सो चलिए लव मैसेजेस देख लेते हैं आपके पार्टनर के कि लव मैसेजेस आपको वो क्या देना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं वो आज शाम। ये सारी चीज़ें जो भी हुई हैं, ठीक है, जो भी चली हैं, उसको लेकर के ये पर्सन क्या कहना चाहते हैं। गाइड करें angels, universe, ancestors. Okay, okay, your kisses make me melt. वाह क्या बात है। <laughs> आपके किसको मिस करते हुए पर्सन दिखाई दे, दे रहे हैं। और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि जब भी आप दोनों एक दूसरे के साथ होते हो वो किस करते रहना चाहते हैं आपको, ठीक है। ये पर्सन ये कहना चाहते हैं आपको। ओके, और हाँ, फिर से किस एंड हग्स हो। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपकी किस और हग से जो है ना ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा अपने आप को अच्छा फील करते हैं, कंफर्टेबल फील करते हैं, काफ़ी ज़्यादा खुशी फील होती है इनको कि यस, मतलब जो एक होता है ना कि पॉजिटिव सा फील होता है हमें कि यार मतलब इससे ज़्यादा खुशी और क्या हो सकती है, है ना, अपने पार्टनर के साथ आना और इस तरीके का रिलेशनशिप बनाना है, इससे ज़्यादा खूबसूरत और क्या हो सकता है। तो ये एनर्जी दिखाई दे रही है। ज़्यादा कार्ड्स है सो मैं नहीं ले रही हूँ, ये कार्ड्स निकल रहे हैं ज़्यादा ज़्यादा ज़्यादा, ठीक है। चलिए, हम्म, आप हमेशा इनको इंस्पायर करते हैं किसी भी काम को करने में, किसी भी चीज़ को करने में, ठीक है। आप, आप को, आपने अपने पार्टनर को हर दिन एक अच्छा पर्सन बनाने की कोशिश की है। आपने इनको निगेटिव पर्सन से, निगेटिविटी से निकाल करके एक पॉजिटिव पर्सन कैसे रहता है, क्या चीज़ें होनी चाहिए उसमें, वो आपने सिखाया है इस पर्सन को। तो काफ़ी अच्छी एनर्जी यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रही है, अच्छी एनर्जी है, बहुत प्यारी एनर्जी यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है। You can be so cute specially when you are not trying. <laughs> आप बहुत ज़्यादा क्यूट हो और जब आप ट्राई नहीं करते हो क्यूट बनने की, तब और ज़्यादा क्यूट लगते हो। आपके पार्टनर ये कहना चाहते हैं आपको। वाह क्या बात है, है ना। बहुत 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 ज़्यादा एक पॉजिटिव सी एनर्जी दिखाई दे रही है। और आपका जो हाथ है ना इनके लिए परफेक्ट है, ठीक है। आपका जो हाथ है ये आपका, आपके, आपके पार्टनर के लिए काफ़ी परफेक्ट है। यहाँ पे ये पर्सन दिखाई दे रहे हैं कि आपका साथ या आपका हाथ बहुत ज़्यादा इनको सूट करता है। मतलब एक होता है ना जैसे कि आदमी हर तरीके से कंफर्टेबल ही फील करता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये दिख रहा है, ये जो पर्सन है ये कहना चाहते हैं कि आप बहुत क्यूट हो, बहुत अडोरेबल हो और ये पर्सन कभी भी आपके प्यार को, है ना, आ, किसी के साथ कंपेयर भी नहीं कर सकते और आपके प्यार को भुला भी नहीं पाएंगे, आपके प्यार से आगे भी नहीं बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो मतलब <clears throat> आपका जो प्यार है इनके लिए बहुत प्रीसियस है, ठीक है। आपका प्यार इनके लिए बहुत ज़्यादा प्रीसियस है और you are good at giving me really great advice when I ask for it. So आप, अ, अ, हमेशा बहुत अच्छे एडवाइसेस देते हो जब भी आपके पार्टनर को आपकी एडवाइसेस की ज़रूरत होती है, <clears throat> है ना। तो, अ, काफ़ी अच्छे आप, अ, काफ़ी अच्छी एडवाइस देते हो जो कि आपके पार्टनर को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आता है। सो अच्छी सी एनर्जी है यहाँ पे, काफ़ी प्यारी सी एनर्जी है, काफ़ी प्यारी सी फीलिंग्स, काफ़ी प्यारे से इमोशंस मुझे नज़र आ रहे हैं आपके कार्ड्स में। आपके जो पार्टनर हैं आपके साथ एक, अ, जो होता है ना कि, अ, बहुत प्यार से रहना और बहुत प्यार से डील करना, तो वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। सो, अ, क्लियरली दिख रहा है कि बहुत ही प्यारे प्यारे मैसेजेस आपके पार्टनर आपको देना चाहते हैं। और, अ, आप जो है ना देखो बॉटम ऑफ the deck भी आया है कि आप पूरी दुनिया से अलग हो, पूरी दुनिया से अलग, पूरी कायनात एक तरफ, आप एक तरफ, आपका अंदाज एक तरफ, आपकी प्यारी हंसी एक तरफ, आपका इमोशंस एक तरफ, ठीक है। तो वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। प्यार तो बहुत करते हैं आपके पार्टनर, नो डाउट प्यार है आपके पार्टनर को आपसे। और आपके जो पार्टनर है ना, मतलब आपको लेकर के काफ़ी, जो एक होता है ना कि पॉजिटिव सा फील करना और पॉजिटिव सी एनर्जी है ना, तो वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है आपके कार्ड्स में, ठीक है। सो ओवरऑल अगर मैं देखूं तो आपके कार्ड्स में क्लियरली दिख रहा है कि, आपके पार्टनर को प्यार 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 है, ठीक है। सो, ये है आपकी रीडिंग, आज की रीडिंग। I hope reading आपके साथ रेजोनेट की होगी। सो, ये है आपकी रीडिंग, आज की रीडिंग, और, uh, मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। तब तक के लिए bye bye, take care. Hello everyone. So आज की जो वीडियो है इसमें हम देखने वाले हैं ये जो ब्रेसलेट आप लोग मेरे हाथ में देख रहे हो इसके बारे में आज बताने वाली हूँ। ये ब्रेसलेट देखो, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है ये bracelet, white and black combination में है। यानी कि ये जो ब्रेसलेट है ये लावा है, ठीक है। ये जो बीड्स हैं ये लावा के बीड्स हैं। लावा आपको पता है ना कि कहाँ से आता है। <laughs> ठीक है, ज्वालामुखी से लावा निकलता है, वही लावा का ये जो है ब्रेसलेट है, ये है हॉलाइट, ठीक है। तो ये जो ब्रेसलेट है इसके बेनिफिट्स मैं आपको बताने वाली हूँ आज। ये जो ब्रेसलेट है, ये ब्रेसलेट वो लोग यूज़ कर सकते हैं जिनको नींद से रिलेटेड प्रॉब्लम है, ठीक है। जो लोग अच्छे से सो नहीं पाते हैं, रात में बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है उनका सोना। आपके घर में आपके मम्मी पापा, सास ससुर या आप खुद, आपको नींद नहीं आती है, नींद से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो आप इस चीज़ का यूज़ करें। ये ब्रेसलेट मन को शांत करता है, शरीर को और आत्मा को, ठीक है, बैलेंस करता है। ये आपके गुस्से को, है ना, ख़त्म करता है, ये कम करता है। आपका गुस्सा, अगर गुस्सा ज़्यादा होते हो ना, इस ब्रेसलेट को पहना करो, ठीक। ये आपके अंदर पॉजिटिविटी लेके आता है। ये जो ब्रेसलेट है ये एक पॉजिटिविटी लेकर के आता है आपके लाइफ में, आपको ऊर्जावान बनाता है, आपके अंदर जो पॉजिटिविटी होती है उसको और ज़्यादा क्रिएट करता है और अच्छा बनाता है। आपको निगेटिविटी से भी बचाता है, ये निगेटिविटी से भी बचाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। तो ये जो ब्रेसलेट है इसको जो है आप अपनी बीमारी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये अनिंद्रा के लिए होता है, यानी कि नींद नहीं आने वाली समस्या के लिए सबसे ज़्यादा होता है। हड्डियों से रिलेटेड अगर आपको प्रॉब्लम है उसके लिए है। दांत से, दांत में कोई प्रॉब्लम है आपके, टीथ में कोई प्रॉब्लम है तो भी ये हेल्प करता है। ऐंठन होती है बहुत सारे लोगों के पैरों में, हाथों में ऐंठन होने लगती है, तो उसमें जो है ये काम करता है। दर्द में, पैरों में ऐंठन, तनाव, चिंता, है ना, कैल्शियम की कमी को भी ये जो है ना दूर करता है, ठीक है। कैल्शियम की कमी से जो है बहुत सारे जो है प्रॉब्लम्स होती हैं उनको ये दूर करता है, ठीक है। ये गठिया को भी दूर करता है, अल्सर को भी दूर करता है और शरीर में चकते हो जाते हैं या हार्ट से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती है उसको भी ये दूर करता है, ठीक है। जो रेड रैशेस हो जाते हैं हमारे स्किन पे, स्किन एलर्जी है ना, तो उसके लिए भी है ये, ठीक है। ओके, अब लावा का मैं बता दे रही हूँ कि इसमें लावा क्यों ऐड किया गया है। ये तो हॉलाइट का बेनिफिट हो गया। अब लावा की मैं बात करती हूँ। ये जो लावा है, ठीक है, ये हमारे पृथ्वी का एक मूल भाग होता है, ठीक है, पृथ्वी से ही आता है ये। और ये आपको जो एक कहते हैं ना कि इमोशनली बैलेंस है ना, तो इमोशनली ये ये जो है बैलेंस करता है। इमोशनली बहुत ज़्यादा जो लोग वीक हैं, जो लोग शर्मीला कहते हैं ना कि बहुत शर्मीले हैं वो तो, है ना, तो उस उस चीज़ में जो है ये ये फ़ायदा करता है, ठीक है। आपके शर्मीलेपन को थोड़ा सा बैलेंस करता है। <laughs> और आपके गोल को अचीव करने में ये बहुत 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 फ़ायदा करता है, ठीक है। ये जो ब्रेसलेट है ये जो लोग डरते हैं, है ना, जिनको डर लगता है, उनके लिए भी यूज़ किया जाता है। आपको एक जो होता है ना, मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, किसी भी काम को करने के लिए मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, तो आप ये ब्रेसलेट का यूज़ कर सकते हैं। इस ब्रेसलेट का बहुत फ़ायदा है। और जिनके अंदर बहुत ज़्यादा एक जो होता है ना कि गुस्से वाली एनर्जी रहती है, या बहुत ज़्यादा एक लगता है कि हमेशा गुस्सा आ रहा है, चिड़चिड़ापन हो रहा है, है ना, तो उसको ये शांत करता है। ये जो ब्रेसलेट है उसको संतुलित करता है, उसको शांत करता है। और ये जो ब्रेसलेट है वो विशेषतर कर्क राशि, ठीक है, वृष राशि और वृश्चिक राशि वाले पहनेंगे, ठीक है। और टॉरस, कैंसर, स्कॉर्पियो, ठीक है, Taurus, Cancer, Scorpio English name <laughs> क्योंकि हिंदी और इंग्लिश दोनों बताना पड़ता है। साथ ही साथ जेमिनाई और वर्गो जिनका साइन है, ठीक है, कुंडली के अनुसार से, वो लोग ये ब्रेसलेट को ज़रूर धारण करें, ठीक। बाकी लोग भी धारण कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ये लोग हैं तो और ज़्यादा बेहतर रिजल्ट इसका देखने को आपको मिलेगा। तो ये है ब्रेसलेट की जानकारी। अगर आपको ये ब्रेसलेट बाई करना है तो आप दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, ठीक है। वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दे दी जाएंगी, क्या प्राइस है या क्या है ये, ठीक है। सारे के सारे रियल स्टोन्स हैं, ठीक है, नेचुरल जेम स्टोन है ये, ठीक। तो अगर आपको लेना है तो दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, वहाँ पे आपको डिटेल्स दे दी जाएंगी। मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। <laughs> Bye bye.